जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से khortha king official पे। आइए शुरुआत करते हैं आज इस नाटक के तीसरे टॉपिक में, और तीसरा नाटक आज हम लोग पढ़ेंगे चाभी काठी नाटक के इस MCQ Practice Set में। ये शॉर्ट प्रैक्टिस सेट होगा, ये 50 क्वेश्चंस का सेट होने वाला है। ये आपके शॉर्ट प्रैक्टिस सेट होंगे। अगर आपको पूरा डिटेल में देखना है तो आपका डिटेल में पूरा नाटक जो वो आपको वीडियो मिल जाएगा, तो आप चाहे तो ए, पूरा वीडियो भी देख सकते हैं। अगर आपको इसका MCQ डिटेल में देखना है तो वो भी देख सकते हैं। ये आपको कम टाइम पे आपको रिवीजन के लिए यह दिया गया है। चलिए शुरुआत करते हैं, आते हैं पहले सवाल पे। पहला सवाल है कि चाभी काठी कर अर्थ बतावा। तो यहाँ पे चाभी काठी का जो अर्थ बताया जाए, सबसे पहले तो याद रखना कि चाभी काठी एक नाटक है। क्या है ये? एक नाटक है जो कि एक एकांकी नाटक है, श्रीनिवास पानुरी जी के द्वारा लिखा गया यह नाटक है। एकांकी नाटक इसलिए हम बोल रहे हैं क्योंकि इसमें अंकों की संख्या वैसे तो पूरा जिक्र नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी इसमें एक अंक ही मानते हैं क्योंकि ये पूरा एक अंक में ही लिखा गया है। हालांकि इसमें दृश्यों की संख्या अधिक है, है ना। तो आपको कमेंट करके बताना है कि chabhi kathi natak में कुल कितने दृश्य हैं, ये आप कमेंट करके हमें अंत में बता दीजिएगा। पहले आप पूरा वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद अंत में हमें कमेंट करके बता दीजिएगा। यहाँ पे चाभी काठी का जो अर्थ बताया जा रहा है वो है मालिकाना हक, क्योंकि अंत में कालूराम बोलता है कि लो हमारा चाभी काठी, और ये जो वो थमा देता है शंभू को। लेकिन शंभू बोलता है कि नहीं, हमें यह अधिकार नहीं है कि आपका सारा संपत्ति लेने का हमें कोई अधिकार नहीं है, यह संपत्ति का अधिकार आपके पुत्र का है। और वो फिर शंभू जो वो फिर दोबारा उसे रोहन को सौंप देता है, है ना। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखना है। तो इसका आंसर हो जाएगा मालिकाना हक बोला जाता है चाभी काठी का अर्थ। chabhi kathi नाटक कर लिखवैया लागत। तो chabhi kathi नाटक को जो लिखा गया है वो श्रीनिवास पानुरी के द्वारा लिखा गया है। पानुरी जी के द्वारा ही यह नाटक को लिखा गया है। 1960 से 80 के बीच के लगभग दशक में अगर देखा जाए तो लगभग 60 के दशक में इस नाटक को लिख लिया गया था, लेकिन इसका प्रकाशन कई कारणों से नहीं हो पाता है, चाहे वो आर्थिक कारण हो या तो और भी जो भी तंगी हो, है ना, जिसके कारण से नहीं हो पाता है। इसका प्रकाशन होता है वो 2006 में। 2006 में इसका प्रकाशन होता है। उसमें से कई लोगों का योगदान रहता है, जैसे गिरधारी गोस्वामी, आकाश खूंटी, इसके अलावे और भी विनोद रवानी, रामलीला रवानी, श्रीनिवास पानुरी के पुत्र हैं, है ना, अर्जुन पानुरी, जैसे कई लोगों का योगदान होता है। उसके बाद में यह 2006 ईस्वी में प्रकाशित हो पाता है यह नाटक। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। चाभी काठी शब्द कौन समास है? तो चाभी काठी शब्द में अगर समास हमको देखना हो तो कौन सा समास बोलेंगे? तो देखिए इसको तोड़ेंगे तो समास विग्रह करेंगे तो होगा चाबी आर काठी।
चाभी आर काठी। और जहां जानते हैं कि जहां बीच में आपको और या अथवा ऐसे समास विग्रह करने के बाद मिले तो वो क्या कहलाता है, वो सभी द्वंद्व समास के अंतर्गत आते हैं। हम यहाँ पे सिर्फ हाइफेन यानी कह सकते हैं कि सिर्फ हाइफेन से आप नहीं बताइएगा कि ये जो है वो द्वंद्व समास है, नहीं तो ये गलत हो जाएगा। आप चीज़ों को गहराई से समझिएगा। अगर आपने हमारे समास का वीडियो देखा है तो आपको ये सारी चीज़ें आपको स्पष्ट रूप में पता चल गया होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका सही आंसर हो जाएगा। सवाल है कि chabhi kathi नाटक की रचनाकाल मानल गेले तो लगभग 1960 से 1980 के बीच में इस नाटक को लिख लिया गया था, लेकिन इसका प्रकाशन 2006 में होता है। ठीक है, पहला प्रकाशन दो, दूसरा प्रकाशन इसका 2019 में आता है। chabhi kathi नाटक के प्रकाशन कौन बछर भेल है? तो chabhi kathi नाटक का प्रकाशन 2006 ईस्वी में हुआ है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। chabhi kathi नाटक कर प्रकाशक संस्था का नाम बतावा। तो chabhi kaठी नाटक के प्रकाशक संस्था के बारे में अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इसके प्रकाशक संस्था कौन है तो इसका आंसर हो जाएगा बालीडीह खोरठा कमेटी बोकारो। बालीडीह खोरठा कमेटी बोकारो इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि chabhi kathi नाटक कर लिखवैयक जन्म ठाव बतावा। तो सबसे पहले याद रखना कि chabhi kaठी नाटक को जो लिखा है वो पानुरी जी के द्वारा लिखा गया है। और जानते हैं कि पानुरी जी का जन्म कहाँ पे हुआ है, तो इनका जन्म जो है वो बरवा अड्डा धनबाद में हुआ है। कहाँ पे हुआ है? बरवा अड्डा धनबाद में, है ना, कल्याणपुर वहाँ जगह है, वहीं पे इनका जन्म हुआ है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। 25 दिसंबर 1920 ईस्वी को इनका जन्म होता है। 25 दिसंबर 1920 ईस्वी को इनका जन्म होता है। इसीलिए इसी उपलक्ष्य में बीस पच्चीस दिसंबर को हर वर्ष जो वो खोरठा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। ये सारी बातें आपको स्पष्ट रूप में पता चल गया होगा। 2020 में इसका कह सकते हैं कि शताब्दी वर्ष भी मनाया गया है, क्योंकि 1920 में इनका जन्म हुआ था और 2020 में इसका शताब्दी 100 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में शताब्दी वर्ष भी मनाया गया था। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखना है। हो सकता है कि सवाल कहीं से भी घुमा फिरा के पूछ ले आपसे। सवाल है कि chabhi kathi नाटक के लिखवैयक मायक और बापेक नाम बतावा। तो पानुरी जी के माता का नाम दुखनी देवी और पिता का नाम शालिग्राम पानुरी था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। सवाल है कि chabhi kathi नाटक के नायक की नाम की रो है? तो नायक का नाम रहता है शंभू। शंभू इस नाटक का नायक पात्र के रूप में देखा गया है। सवाल है कि एकर में कौन सा सही मेल ना है, इनमें से सही मेल नहीं है, ये आपको गलत मेल छांटना है। तो कालूराम साहूकार रहता है या जमींदार रहता है, ये बिल्कुल सही है। मोती एक विदूषक के रूप में जाना जाता है, जबकि रोहन जो वो कालूराम का बेटा है। ये तीनों ऑप्शन तो सही है, लेकिन फकीरा जो है वो ये चोर नहीं रहता है। फकीरा जो है ये कौन रहता है जी? तो फकीरा जो है वो कालूराम का मुंशी रहता है। फकीरा कालूराम का मुंशी रहता है, ना कि चोर रहता है। तो याद रखेंगे इसका आंसर जो वो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। सवाल है कि गलत कथन के छांटा, इनमें से कौन सा कथन गलत है? शंभू एक क्रांतिकारी युवक के रूप में दिखाया गया है, बिल्कुल सही है। बाबा गांव का एक बूढ़ा रहता है, ये भी सही है। रतिराम एक शहरी युवक है, ये भी सही है। जबकि श्रीपति कर्मी का पति है, ये गलत है। श्रीपति जो वो कर्मी का पति नहीं है, श्रीपति की अगर बात किया जाए तो यह एक ग्रामीण के रूप में देखने को मिलता है, जो कि एक गरीब लोग इसका जमीन जो वो कालूराम अंगूठा लगा करके उसका जमीन जो वो हड़प लेता है, है ना। तो श्रीपति एक ग्रामीण रहता है जिसका जमीन जो वो कालूराम ने हड़पा था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना, तो ये आंसर जो वो डी गलत हो जाएगा, है ना। चलिए, कौन सा सही मेल ना है, इनमें से कौन सा सही मेल नहीं है? सुहागी शंभू की माँ है, ये बिल्कुल सही है। समरी गांव की एक औरत है, ये भी सही है, है ना। समरी कौन है? तो समरी जो वो गांव की एक औरत है, है ना। एगो कह सकते हैं कि विधवा विधवा औरत है, जो कि जगरा कालू राम के चंगुल से शंभू छोड़ाते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। दो तीसरा है चुटरी माई, जो कि विदूषक मोती की पत्नी है, तो ये भी सही है, ठीक है। अब बात करते हैं चौथा, दमयंती। तो दमयंती बता दे कि यह शंभू की पत्नी नहीं है, यह शंभू की पत्नी नहीं है, यह एक शहरी युवती है। हाँ, कौन रहती है? तो यह एक शहरी युवती रहती है, तो इसलिए आंसर जो वो डी गलत है, बाकी सारा ऑप्शन सही है। chabhi kathi नाटक एक पहिल कथन ककर हक है? तो यहाँ पे पहला कथन और अंतिम कथन कई बार नाटक से पूछ लिए जाते हैं, तो ये दोनों आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। तो पहला कथन इसमें जो है आया है वो शंभू का आया है, है ना। नहीं बोलता कि ओह गरीबी की अभिशाप, गरीबी के सभी हीन दृष्टि से देखत पुछ तुच्छ बुझत, इस तरह से जो वो शुरुआत करता है शंभू इस नाटक की शुरुआत करते हैं, है ना। ये पहला दृश्य, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल है कि ओह गरीबी की अभिशाप कौन नाटक में आयल कथन लागे? तो यह नाटक chabhi kathi नाटक में आया हुआ कथन है। कौन बोलता है यह बात? तो यह बात जो बोलता है वो शंभू बोलता है। कौन बोलता है जी? तो शंभू बोलता है, ये नाम आपको ध्यान रखना है। chabhi kathi नाटक एक अंत कहकर कथन से भेल है। तो chabhi kathi नाटक का अंत जो होता है वो होता है ग्रामीणों के द्वारा। सभी ग्रामीण लोग जो वो अंत में कालू राम के जय, रोहन के जय और शंभू बाबू के जय, इस तरह से नारा लगाता है और इस तरह के नारा के साथ में इस नाटक का जो वो अंत हुआ है। तो याद रखेंगे chabhi kathi ना, नाटक का अंतिम कथन जो वो ग्रामीणों के द्वारा बोला गया है, जबकि पहला कथन जो वो शंभू के द्वारा बोला गया है। तो दोनों चीजें आपको ध्यान रखना है। chabhi kathi नाटक के दूसरा दूसरा प्रकाशन कौन साल भेल है? तो दूसरा प्रकाशन 2019 में इसका हुआ है। पहला प्रकाशन कब हुआ था? 2006 में। जबकि अगर 2006 ऑप्शन में नहीं रहे, अगर 2006 ऑप्शन में नहीं दिखे आपको, देखिए हम दोनों चीजें आपको बता दे रहे हैं, और अगर आपको ऑप्शन में 2010 दिखे तो आप आंसर 2010 कर लीजिएगा। क्यों ऐसा बोल रहे हैं? क्योंकि जो ओरिजिनल टेक्स्ट बुक है उसमें से 2006 ना दे करके 2010 दिया हुआ है, जबकि अन्य सारे किताबों में जो वो 2006 लिखा हुआ है। ठीक है, पहला प्रकाशन। तो आप देख लीजिएगा, अगर 6 ऑप्शन में होगा तब तो आप 6 ही करेंगे, लेकिन अगर 2006 ऑप्शन में नहीं मिले और 2010 ऑप्शन में मिले कि chabhi kathi नाटक का पहला प्रकाशन, तो 2010 भी आप वैसे में आंसर कीजिएगा। दूसरा प्रकाशन 2019 है। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखना है।
कालू रामेक जय, रोहनेक जय, शंभू बाबूक जय, ये कथन कौन नाटक से आयल है? तो यह नाटक ये जो है वो chabhi kathi नाटक में यह कथन जो वो आया हुआ है और ग्रामीणों के द्वारा यह नारा लगाया जाता है। अंत में जब देखता है कि कालू राम भी जो वो बदल जाता है, ग्रामीणों का साथ दे, देने लगता है, बोलता है कि अब मेरे साथ में कोई जब है ही नहीं तो हम अकेले रह करके क्या करेंगे। तो ऐसे में जो वो अंत अंतिम समय में जो वो कालू राम जो वो इसका हृदय परिवर्तन होता है और लोगों के साथ में, ग्रामीणों के साथ में ये आने का निश्चय करता है और बोलता है कि हम अपना सारा chabhi kathi जो वो शंभू को दे देता है, यानी अपना सारा धन संपत्ति शंभू को दे करके वो काशी जाना चाहता है। लेकिन लोग फिर मना करते हैं। शंभू भी बोलता है कि नहीं काका, आपको कहीं जाना नहीं है, लेकिन अपना जो रवैया है, अपना जो नीति है उसमें बदलाव करना है, है ना। जो गांव के लोगों के साथ में जो आप शोषण और अत्याचार कर रहे हैं वो चीज़ आपको नहीं करना है। अगला सवाल की chabhi kathi नाटक के कथानक के मूल कथ्य की है? तो शोषक अत्याचारी के खिलाफ में आंदोलन का यहाँ पे मुख्य रूप में इसका जो वो कथानक है, ठीक है। अगला सवाल की chabhi kathi नाटक के भूमिका लिख ले है, तो इस नाटक की भूमिका जो लिखा गया है वो गिरधारी गोस्वामी आकाश खूंटी के द्वारा लिखा गया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें कि यहाँ पे लेखक परिचय किसने दिया है, तो विनोद रवानी ने दिया है। विनोद रवानी ने यहाँ पे लेखक परिचय दिया है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इसमें से आर्थिक मदद किसने दिया है, तो रामलीला रवानी ने इसमें से आर्थिक सहायता प्रदान किया है। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखना है। हालांकि ये सबसे ज़्यादा आपको पूछा जाएगा वो भूमिका लेखक ही पूछा जाएगा, ठीक है। कालू राम के मुंशी के नाम की है, तो काली राम कालू राम के मुंशी का नाम क्या रहता है? तो फकीरा रहता है, फकीरा, है ना, फकीरा इसका आंसर हो जाएगा। जबकि सिंह जी और संतो, है ना, सिंह जी और संतू ये कौन रहता है? तो कालू राम का लठैत रहता है। सिंह जी और संतू ये दोनों जो वो कौन रहता है? तो कालू राम का लठैत रहता है, है ना, ये दोनों जो वो लठैत रहता है कालू राम का। ये दोनों नाम भी आपको ध्यान रखना है। अगर रतिराम पूछे तो रतिराम एक शहरी युवक है, शंभू के बारे में तो आपको पता ही है। सवाल है कि लेखक चुटरा बाप और चुटरी माई के नाटकें कौन रूप में देखल गेल है? तो चुटरा बाप और चुटरी माई ये दो तो दोनों तो पहला बात की यहाँ पे हंसी मजाक के रूप में दिखाया गया है इन दोनों को। दो दृश्य में इन दोनों का जो है वो यहाँ पे चर्चा आया हुआ है इस नाटक में। गांव का शहरी और पश्चिमा सांस्कृतिक प्रभाव इस दोनों के ऊपर में दिखाया गया है, है ना, कि कैसे पश्चिमी संस्कृति को लोग आज जो वो अपना रहे हैं। जो चीज़ हमें नहीं पता होता है लेकिन फिर भी हम उसी भाषा को बोलने का प्रयास करते हैं। अंग्रेजी हमको नहीं आता है लेकिन फिर भी हम लोग दिखावा के लिए अंग्रेजी बोलते हैं, जबकि वास्तविक रूप में हमारा अपना जो मातृभाषा है उसमें कोई बुराई नहीं है, हम खुल करके अपनी मातृभाषा बोल सकते हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग दिखावे के लिए जो वो पश्चिमी संस्कृति का अपना रहे हैं, वैसे कपड़े कपड़े रहन सहन, उसकी संस्कृति, भाषा सब जो वो पश्चिमी संस्कृति को अपना रहे हैं, जबकि अपनी संस्कृति जो है वो कहीं ना कहीं लोग भूल रहे हैं। उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है इन दोनों पात्र के माध्यम से। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल है कि सांपे के विष झरे मगर गरीबी के विष झारले ना झरे, इस जुबान के असमये बूढ़ा कर दे, ईटा कौन नाटक कर, कर, कर कथन लागे? तो यह नाटक जो वो chabhi kathi नाटक लगे और अकर में शंभू ई बात को है, तो आंसर भाई जीते ऑप्शन सी। दमयंती कौन नाटक आयल पात्र लागे? तो दमयंती जो वो किस नाटक की पात्र है? तो यह chabhi kathi नाटक में आई हुई एक पात्र है जो कि एक शहरी युवती रहती है। कौन रहती है? एक शहरी युवती के रूप में दिखाया गया है इस नाटक में। यदि मुझे चार आने पैसे दे दे तो कुछ खा लूं, उसके बाद फिर चलेंगे, ये बात के और ककरा ककरा से कहले? तो यह बात जो वो शंभू कहता है राधो से। दरअसल होता क्या है कि जब शंभू शहर जाता है तो काफ़ी ज़्यादा परेशान होता है, आखिर में उसे खाने के लिए तक पैसा नहीं रहता है। तो उसे एक व्यक्ति कहता है कि अगर ये मेरा सामान अगर उठा करके स्टेशन तक पहुंचा दो तो हम तुम्हें कुछ पैसे देंगे। उसी बीच में कहता है कि शंभू कहता है कि अगर आप हमें चार आने पैसे दे दें, कुछ हम खा लूँ, उसके बाद आपके सामान को हम ले करके जो वो स्टेशन तक पहुंचा देंगे। तो यह बात जो वो कौन बोलता है? शंभू बोलता है राधो से। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। वहीं पे रतिराम मिलता है और रतिराम जो वो शंभू के बातों से सुन करके काफ़ी ज़्यादा परेशान होता है और फिर बोलता है कि आखिर में तुम पढ़े लिखे लग रहे हो, और फिर उसे जो वो स्कूल में, अपना स्कूल में नौकरी के लिए ले जाता है। रतिराम शंभू के कते टाका घर भेजे खातिर दे है? तो रतिराम जो है वो शंभू को दो सौ रुपया देता है कि चलो दो सौ रुपया ले लो और अपने घर में तुम भेजवा दो ये पैसा, उसके बाद में जो भी पैसा होगा उसके बाद तुम भेजते रहना, लेकिन अभी दो सौ रुपया तुम अपनी माँ के पास में भेजवा दो और हमारे स्कूल में अब तुम पढ़ाओ। तो ये बात जो कौन बोलता है? तो रतिराम बोलता है, है ना। आंसर हो जाएगा दो सौ रुपया। कालूराम श्रीपति से की मांग ले रहे तो बोलता है कि सब तू दले हले लेकिन खस्सी एगो कहल लियो ना दे ले, है ना, खस्सी ना दे ले तो खस्सी तू हमरा दे देबे। तोरा ऊंचा एड़ी के चप्पल पिंधे हतो, तोरा हाथे बैग राखे हतो, गाले पाउडर रगड़े हतो आर ओठो लिपस्टिको लगबे हतो, ई बात के आर ककरा से कहो है? तो यह बात जो वो मोती कहता है अपनी पत्नी से, जो कि विदूषक रहता है, है ना, अपनी पत्नी चुटरी माई से कहता है। दरअसल क्या बोलता होता है ना कि मोती जो वो एक पहले जो सामान्य पोस्ट पर काम कर रहा था उसका पोस्ट में जो वो थोड़ा प्रमोशन होता है और वो बन जाता है, कह सकते हैं कि बड़ा ऑफिसर बन जाता है, आला ऑफिसर। तो बोलता है कि अब हम बड़ा ऑफिसर बन गए हैं, अब तुम चुटरा बाप चुटरी माँ चुटरा चुटरी सब बोल भी तो कैसे हो, तो अब थोड़ा थोड़ा ढंग से बोले लो तो, नहीं तो सब की कहथुन कि इतना बड़ा ऑफिसर हो गया बोले कि सबके ढंगे ना भेले। तो अब तोरा ऊंचा एड़ी के चप्पल पिंधे हतो यानी सैंडल पिंधे हतो, हाथे बैग राखे हतो यानी पर्स लेकर के चलना पड़ेगा, गाले पाउडर रगड़े हतो, थोड़ा मेकअप में रहना पड़ेगा और ओठ में लिपस्टिक भी लगाना पड़ेगा। ये बात कौन बोलता है? तो मोती बोलता है चुटरी माई से। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
chabhi kathi नाटक के लेखक परिचय के लिख ले हत? तो chabhi kathi नाटक के लेखक परिचय जो है वो है विनोद रवानी, है ना। इसका आंसर क्या हो जाएगा? विनोद रवानी इसका सही आंसर हो जाएगा। जबकि रामलीला रवानी जो है, रामलीला रवानी जो है उन्होंने आर्थिक मदद किया था, है ना, इन्होंने आर्थिक मदद किया था इस नाटक का प्रकाशन में। जबकि श्रीनिवास पांडुरे कौन है जी? तो ये तो लेखक थे, इन्होंने लिख दिया था इस नाटक को। और आकाश खूंटी जी कौन है? तो इन्होंने भूमिका लिखा है, इन्होंने क्या है, भूमिका लिखा है। तो ये सारी बातें आपको स्पष्ट रूप में पता चल गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवालों पे। ना बाबू उ सब सुना सुनी कुछ ना हतो, जैसे पारे हमर टका वसूल कर, जाने सुधे मोरे पाँच सौ भई गेलो। ई बात के और ककर से कहले? तो यह बात जो वो कालू राम बोलता है मंगला से। कौन बोलता है? कालू राम बोलता है। किससे? मंगला से बोलता है, है ना, मंगला से बोलता है। यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, है ना, मंगला हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी मंगला से यह बात जो वो बोलता है। धनीराम कौन नाटक में आयल पात्र लागे? तो यह बता दें कि यह chabhi kathi नाटक में आया हुआ पात्र है जो कि एक ग्रामीण व्यक्ति रहता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। कालू राम के कांग्रेस एक उम्मीदवार पंचानन बाबू कौन ठाव मीटिंग खातिर बोलेले हलत? तो देखिए ये, ये नाम भी पूछ सकता है कि पंचानन बाबू बाबू कौन नाटक एक पात्र लागथे? तो याद रखेंगे कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में यहाँ पे इस नाटक में चर्चा आया है। किसमें? chabhi kathi में। कहाँ पे मीटिंग खातिर बोलेले हला कालू राम के? तो पिपरा टाणी में। कहाँ पे? पिपरा टाणी में। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि chabhi kathi नाटक में आयल पात्र घनी राम क्रोहो है, तो एक ग्रामीण किसान रहता है ना, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। मामी तोर मोटकी बहनिया के कहबथुन, हमरा मामी कहता, मामी बने खेल तो यह थुथुर मुहाठिन। ई बात के और ककरा से कहले? तो जब चुटरा बाप, जिसको मोती कह सकते हैं ना, मोती बोलता है ना कि अब तुमको, अब तोरा जे ए, गिदर बुतरू सब माय नाय कहथुन, अब तोरा मम्मी कहथुन। तो वही मम्मी, मम्मी के बारे में यहाँ पे सुन लेता है मामी, बोलता है मामी तोरा मोटकी मोटकी बहनिया कहथुन, हमरा कैल कहथिन, हमरा मामी कहता, मामी बने खा लेता तो यह तोर तोरे तोर जैसन थुथुर मुहा ठिन। तो ये बात जो वो बोलती है चुटरी माँ बोलती है अपने पति मोती से बोलती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। अमेरिका के कुत्ते अब राम राम बोलने लगे हैं, ये कथन के आर कौन नाटक में कहल गेल है? तो यह न, न, बात की जो बोला गया है वो दमयंती के द्वारा chabhi kathi नाटक में बोला गया है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। जब रत, कह सकते हैं कि मोती यानी चुटरा बाप और चुटरी माँ जब दोनों आपस में लड़ रहे होते हैं कि ये तुमको बोलना होगा, ये करना होगा, थोड़ा अच्छा से बोलना होगा, तभी आती है वहाँ पे दमयंती और कुछ कुछ बातें वहाँ पे बोलती है। फिर दमयंती बोलती है कि आज का अखबार आपने पढ़ा है, उसमें लिखा हुआ कि अमेरिका के कुत्ते अब राम राम बोलने लगे हैं। तो बोलते हैं कि तब भौं भौं कौन करेगा? तो बोले आप लोग जैसे लोग करेंगे।
क्योंकि जो अपनी संस्कृति है उस चीज़ों को छोड़ करके, और एक यहाँ पे बात और भी आया है, जैसे होता है ना कि जूठा पतरी चाटे के, मान लीजिए आपको सामने खीर मिल रहा है, खीर ना खा करके और जूठा पत्तल चाटने के लिए आप दूसरे जगह जा रहे हैं या खिचड़ी खाने के लिए दूसरे जगह जा रहे हैं। यानी इतनी अच्छी संस्कृति आपकी है, इतनी अच्छी भाषा है आपकी, लेकिन उन चीज़ों को छोड़ करके और एक ऐसी भाषा और एक ऐसी संस्कृति के पीछे आप भाग रहे हैं जिसका कोई अस्तित्व ही नहीं है, जिसका कोई आधार नहीं है, आप उन के पीछे भाग रहे हैं। जबकि आपका जो वास्तविक संस्कृति है, वास्तविक आधार है, वास्तविक जो आपका भाषा है, उन चीज़ों को आप छोड़ रहे हैं। तो उसके बारे में यहाँ पे बात जो वो दमयंती बताती है और समझाने का प्रयास करती है कि आप लोग कहाँ पे जा रहे हैं, जो अपनी वास्तविक रूप है उस चीज़ को छोड़ करके आप दूसरे तरफ भटक रहे हैं। तो ये सारी बातें यहाँ पे किया गया है इस नाटक के माध्यम से। शंभू के स्कूले पढ़ावे खातिर कौन नौकरी में राखल हले, तो रतिराम जो वो नौकरी में रखता है, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला सवाल है कि chabhi kathi नाटक आयल विदूषक है, तो chabhi kathi नाटक में विदूषक का नाम जो रहता है वो कौन रहता है, तो मोती रहता है। क्या नाम रहता है? मोती रहता है। ठीक है, जबकि आपको पता है कि दो ना, दो नाम आपने और पढ़ा था, डाह नाटक, डाह नाटक में, डाह नाटक में पढ़ा था, अजगर नाटक में पढ़ा था। अजगर नाटक में भी आपने दो विदूषक के बारे में आपने वहां पे पढ़ा था, है ना। तो विदूषक होते हैं जो कि कह सकते हैं कि कॉमेडियन या कह सकते हैं कि लबार बोलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, लबार बोलते हैं, जो कि थोड़ा आ, कई बार नहीं देखते हैं कि हर फिल्म में आपने देखा होगा कितनों ही अच्छा फिल्म हो, लेकिन उसमें एक दो ऐसे पात्र लाया जाता है ताकि थोड़ा हंसी मजाक हो, उसको इंटरेस्टेड बनाया जाए। तो नाटक को थोड़ा इंटरेस्टेड बनाने के लिए, थोड़ा पढ़ने में मन लगने के लिए इन पात्रों को यहाँ पे शामिल किया जाता है। क्लियर हो गया। और इन पात्रों को शामिल करने का और कोई दूसरा मकसद वैसा नहीं होता है, केवल यही होता है ताकि लोगों को यह नाटक जो वो पढ़ने में पसंद आए। फिल्म देखने में कई बार आपको जब देखते होंगे कि कॉमेडियन जब आता है तो नाटक में आप ए, फिल्मों में देखने में आपको मन लगता है और थोड़ा हंसी मजाक होता है तो लोगों का मन लग जाता है। इसीलिए इन कॉमेडियन को जो वो इस नाटक में हो या फिल्म में हो, ये सभी को शामिल किया जाता है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, कालू राम ककर जमीन रेहन के नामे हड़प ले है। तो कालू राम जो वो किसका जमीन जो वो रेहन के नाम पर पे ए, नाम पर हड़प लेता है। तो इसका आंसर हो जाएगा समरी का। समरी का जमीन जो वो हड़प लेता है कालू राम रेहन के नाम पर, है ना। चलिए, कालू राम की लठैत का नाम की रहे, तो कालू राम के लठैत का नाम रहता है संतु और सिंह जी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ए और बी दोनों, है ना, ये दोनों लठैत रहता है। पहले के समय में लठैत रहा करते थे जमींदारों के यहाँ। chabhi kathi नाटक के गांव के मुक्ति में ककर बेसी योगदान रहो है, तो बता दें कि शंभू का योगदान जो वो सबसे ज्यादा रहता है, है ना, गांव की मुक्ति में। कालू राम कर बेटा का नाम की रोए, तो कालू राम के बेटा का नाम रोहन रोए, की रोए रोहन, इसका आंसर हो जाएगा।
कालूराम कैसन पात्र रूपे देखवल गेल है? तो कालूराम जो वो एक सूदखोर साहूकार के रूप में, एक जमींदार के रूप में, एक शोषक अत्याचारी के रूप में दिखाया गया। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी इस सभी रूप में दिखावल गेल है। कालूराम खातिर कर्मी कौन चीज कर दलाली कर हली? तो उसकी अय्यासी खातिर जो वो लड़की वगैरह खोजने का वो काम करती थी, है ना, और ये सारी बातें वो सब काम किया करती थी। ठीक है, तो कर्मी आपको नाम भी याद रखना है, कर्मी कौन थी? तो गांव की एक दलाल औरत रहती है। ठीक है, गांव की एक दलाल औरत रहती है जो कि कालूराम के लिए ये सभी कार्य जो वो किया करती थी। ले शंभू आपन चाभी काठी ले, ई केकर कथन लागे? तो यह बात जो वो कालूराम बोलता है, किससे? शंभू से बोलता है। तो इसका आंसर हो जाएगा कालूराम। सवाल है कि कालूराम सब संपत्ति छोड़कर कहाँ जाए बात करो है? तो कालूराम अपना सारा संपत्ति छोड़ करके कहाँ जाने का बात करता है? तो वो काशी जाने का बात करता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सवाल है कि कालूराम के दियल चाभी काठी के शंभू ककरा सौंपले? तो कालूराम के दियल चाभी काठी के शंभू ककरा सौंप ले? तो वो जो वो रोहन को सौंप देता है, जो कि कालूराम का बेटा रहता है। बोलता है कि ये सब चीज़ें की हमें आवश्यकता नहीं है, हम लोगों ने केवल इतना प्रयास किया है ताकि गांव में सुधार हो, गांव में सभी लोगों में समानता आए, सभी लोगों को एक जैसा आ, माना जाए, बस हम लोग यही प्रयास कर रहे हैं, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अकेले चना भाड़ नहीं फोड़ता, ई कथन के के झूठ करके देखबल है। तो कई बार बोलते हैं कि हम अकेले हैं, हम अकेले क्या करेंगे। तो बता दें कि यह ये बा, बातें जो बोलता है उनको शंभू से सीखनी चाहिए। आखिर में शंभू ने भी अकेले ही प्रयास किया था इस नाटक में, पूरे कह सकते हैं कि पूरे गांव को सुधारने का प्रयास जो वो सबसे पहले अकेले शुरुआत किया, लेकिन अंत में देखिए पूरे गांव उसके साथ में हो गए। तो कई बार होता है कि शुरुआत करने के समय में आप अकेले ही होते हैं, बाद में आपकी पूरी कायनात आपके साथ में होता है। कई बार बोलते हैं कि जब तक आप असफल हैं तब तक आप अकेले हैं, आप सफल हो जाएंगे तो कई लोग आपके साथ जुड़ जाएंगे, कई लोग आपके आपको रिश्तेदार बताना शुरू कर देंगे, कई लोग आपको भाई बताना शुरू कर देंगे, कई लोग आपको जो वो मित्र बताना शुरुआत कर देंगे कि वो हमारे मित्र थे, हम लोग एक साथ रहा करते थे, उनका नौकरी हो गया है। तो कई बार ऐसा होता है, ये आज की नहीं, ये शुरुआत से चला आ रहा है। जब तक आप सही जगह पे नहीं पहुंचे हैं तब तक आपके लोग जो वो क्रिटिसाइज करेंगे, लेकिन जैसे आप अच्छे जगह पे पहुंच जाएंगे, आप सफल हो जाएंगे, तो सभी लोग आपकी बड़ाई करने लगेंगे, नहीं वो तो होना ही था, वो तो शुरुआत से तेज था, शुरुआत से ऐसा था वैसा था, बहुत तरह से बातें जो वो होने लगती है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। chabhi kathi नाटक कर नायक शंभू में कुछ समीक्षक कहकर छाहुर देखा है, तो यह बात जो वो बोला गया है कि विनोद बिहारी महतो की छाया उसमें से उनको उन पर देखा जाता है शंभू के रूप में।
शंभू कौन क्लास ले पढ़ल रहे? तो वह बीए तक पढ़ा हुआ था। आंसर क्या हो जाएगा? बीए क्लास तक पढ़ा रहता है। chabhi kathi नाटक कौन विचारधारक नाटक लागे? तो chabhi kathi जो वो सामाजिक, जनवादी और ग्रामोत्थान के रूप में यहाँ पे बताया गया है, है ना। सामाजिक के रूप में दिखाया गया है, जनवादी के रूप में हर एक व्यक्ति के रूप में दिखाया गया है, और ग्राम उत्थान यानी ग्राम के विकास यानी गांव के विकास के ग्राम गांव का उत्थान के रूप में यहाँ पे सारी बातें जो वो किया गया है। आज का आखिरी सवाल है कि एकर में गलत कथन के छांटा। सुहागी शंभू की माँ है, समरी एगो गरीब विधवा है और धनीराम एक ग्रामीण है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन जो वो गलत है। इसका आंसर आप कमेंट करके हमें बताइएगा कि इसमें से गलत कथन कौन सा है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। और साथ ही साथ आपने एक ए, आपसे एक और सवाल पूछा गया है कि chabhi kathi नाटक में कुल कितने दृश्य हैं, दृश्यों की संख्या आपको कमेंट करके बताना है। तो ये दो चीज़ आपको जो वो कमेंट के माध्यम से लिखना है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।